तांकिर से ख़बर है बस्तर फाइटर के जवान की मलेरिया से मौत हो गई है नकसल मूर्चे पर तैनाथ था ये जवान मार होने के बाहर जवान अपने खराया हुआ था हालत बिगड़ने पर उसे राइपूर रैफर किया था अस्पताल में लाज भी चल रहा था और उसी दौरान उसने दम तोड़ दिया नकसल मूर्चा में तैनाथ जवानों को मलेरिया का खत्रा लगातार बना रहता है और ये जवान भी इसे चपेट में आया था और अब दम तोड़ दिया है जवान लेकिन इलाज के दौरान फिर इनको राइपूर रिफर किया गया है लेकिन तब तक काफी सीरियस हो चुका था और ब्रेन काफी एफेक्ट हुआ है जिसके कारण कल रात में इनका डेथ हुआ है राइपूर में बुल्डोजर एक्शन देखने को मिला राजधानी में निगम का बुल्डोजर चला है सिविल लाइन में अधिक रमर्ण पर बुल्डोजर चला बढ़ी संख्या में अवय दुकानों को हटा दिया था बल्रामपूर में अधिक रमर्ण अटाने का विरोध देखा गया अधिक रमर्ण अटाने के बाद आज लोगों का गुस्सा पुट पड़ा लोगों ने कलेक्टर की गाड़ी को रोका तोड़ फोड़ पर रोक लगाने की मांग की लोगों ने जम कर नारे बाजी भी की वाड़ अफ नगर सड़क को जाम किया गया है बता दे रामानोज गवन जुनेंड रोट का ये पूरा मामला है अब लोगों को समय दे के हम लोगों अपने उची अदिकारी मंगर मढण है तो नगर पंचाइद की सारी दुटाने अथि है अच्छाब बादर के लिए अच्छाब बता दे आपको पुरा मामला है कि मैं जिस तरीके से हमलू अभी मजदूरों के बारे में मजदूरों के नियुंत्म वेतन के बारे में जिस तरीके से हमने अभी चिठ लिखा राष्टपती को और सरकार को भी कि आज़ादी के बाद अज तक मजदूरों को 7800,9000 से ज़्यादा तनalgia नहीं मिलती बिलास्पुर में कॉंग्रिस पारशित पर एफ आई आर हुई है फर्जी रसीद से वसूली का ये मामला है पारशिद अमिर्ट सिंग के खिलाफ धुखाणडी का मामला भी दर्ज हुआ है कमिशनर के पत्र पर कॉंग्रिस पार्षट के खिलाफ एफ आई आर दर्ज हुई मता दे सरकंडा थाने में वार नमबर पचास के खिलाफ एफ आई आर दर्ज हुई है मुख्यमंतरी स्वालंबन यूजना के तहट 40 दुकाने आवंटित की गई है नौ दुकानदारों के पास संदिक्द रसीद पली पार्षब ने फर्जी रसीद दे कर दुकानदार से 18,700 रुपए वसू ले है सरगुजा जिले के मैंपाट नर्मदापुर की नाबालिक बेटी पिछले दो साल सलाब पता है उसके पिता और परिजन बेटी की दलाश कर रहे हैं दरदर भटक रहे हैं परिजन उनने राजमहिला अध्यक्ष से बेटी का पता लगाने की गुहार लगाई लापता लड़की के पिता ने मानव तसकरी के आशंका जटाई उन्होंने आरूप लगाया कि महिला बालकास वर्हाग के सुपरवाईजर के पर्द पर काम करने वाली एक महिला ने है वो उसके नावाले बेटी को गायब करने गाया है। बार्ष में उफान पर नदी नाले आ चुके हैं नदी पार पुल रानी डूंगरी और नहीं है पुल और गावडे पारगाव का यह मामला है। फिल्हाल आप तस्वीरे निकल करके सामने आई हैं ते देखने वाली बात होगी कि इस पर क्या एक्षन दिया जाता है इनको क्या सहौली अद्धी जा रही है जाधा जानकारी के लिए सही होगी खेम नाराण आपको बड़ी आवाज मिल पा रहे हैं जी जी जानकारी दीजे जी देखें जिस पकार से जब भी मानसुम्स का सब्सक्र शुरू होता है और इस पकार की तस्वीरे बश्तर के अधिकांस छेपरों से निकल कर सामने आती है कि तिसी गाओ के बच्चे जो इसकुल पढ़ने जाने वाले बच्चे हैं उनके इसकुल जाने के रास्तों में नदी नाले चलते हैं और नदी नालो को उफान को भी वो पार करके इसकुल पहुंचते हैं हाला कि विताब के कई दावे जो है सरकार करकी जरूर है लेकिन ये भरातल पर दिल्कुल नजर नहीं आता है और हर वर्थ जो है इसी प्रकार से जो है नदी नालो को पार करके बच्टे स्कूल पहुंचने पर मद्बूर हैं जी ठीक बहुत बहुत शुक्रिया अब बलोदा बाजार में न्यूज जटीन के खबर का बड़ा असर हुआ वच्चों को कंधे पर नाला पार कराने की खबर अमने दिखाई थी खबर दिखाने के बाद मौके पर प्रशासन की टीम पहुंची न्यूज जटीन प्रमुखता से ये खबर दिखाई थी कलेक्टर की पपसूनी में एक्शन लिया SDM सहट कई आला अधिकारी मौके पहुंचे स्कूल जाने के लिए अखिर कितनी समस्या है ये बलोदा बजार जीले के छेरकाडी में आप देख सकते हैं तमाम बच्चे हैं और लगभग सीने जैसा इतना गढधा ये पार करके जाते हैं इन गढधों को पार करके स्कूल जा रहे हैं लेकिन प्रसासन और सिस्टम के पापा समना रोज जादा कई से करता नई जामन इसकूल जाना बंद कर देता है रोज असने जाते हैं रोज अधा ये देख सते हैं कितना गढ़ा है जैसे जैसे हम नाले को पार कर रहे हैं अभी कमर तक आचुके हैं पानी अभी और इधर जाएंगे तो देखें गढ़ा किस तरह से ये बता रहा है कि जो सिस्टम है प्रसासन है आखिर क्या कर रही है इतने गढ़े में लोग इसकूल जा रहे हैं और कहीं न कहीं प्रसासन और सिस्टम के उन आला अपसरों को ये ध्यान देना चाहिए कि आखिर समाधान होगी लिए देखने वानी बात होगी कि अगर सरकार सिस्टम के आला अदिकारी कब तक सामने आएंगे केमरामें देवा के साथ योगे स्याद आओ न्यूज जेटीन वालदा बजार गरिया बंद का अजिकर करते हैं स्कूल के विद्यारती जान जोखिम में डाल कर नदी पार कर रहे हैं अमली पदर सुखा नदी का ये मामला है तेज बारश से नदी उपफान पर है पुल नहीं होने से ग्रामीर परेशान है पछले दो सालों से पुल का नर्मान काम चल रहा है स्कूल के लिए जान जोखिम में डाल कर नदी पार करनी पचते हैं कभी भी बड़ा हाथसा हो सकता है बालोट जले के लम्टी गाव के नाले की ये तस्वीरे हैं सभी मवेशी सुरक्षत बताए जा रहे हैं कोर्बा में बारिश का कहर है नदी नाले उफान पर है एक ग्रामीन की रूबने से मौत हो गई बिलासपुर कोर्बा मार्ग में गाजर नाला की उपर से पानी भह रहा है करतली पुटा का रप्टा तूट चुका है कई घंटों तक आवागमन बाधित रहा गरियाबन में पहली ही बारिश में भष्टा चार की भेंट चड़ा है चैक डेम पहली बारिश में चैकडेम ने अपना दम तोड़ दिया निर्माण ऐजेंसी पर अब शवाल भी उठ रहे हैं बनरेगा में चेकडेम बनाया गया था मैनपूर ब्लॉक की ग्राम पंचाहत चलना पदर का ये मामला है।